तो Realme के इस P1 ने Samsung के इस F15 या M15 को हर फीचर में पीछे छोड़ दिया सिवाय दो फीचर के। ऑल राइट, तो आज के इस वीडियो के अंदर एक फुल टू कंपैरिजन करने वाले हैं Realme P1 और Samsung F15 या M15 के बीच, क्योंकि दोनों सेम फोन है। एक आपको Amazon पर मिलता है, एक आपको Flipkart के ऊपर मिलता है। लेकिन 15,000 के बजट में आपको Realme लेना चाहिए या फिर Samsung, बस वही जानते हैं। पहली बार चैनल पर आए हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना अगर आपको कहीं पर भी वीडियो पसंद आता है। अब इस कंपेरिजन की शुरुआत इनके बॉक्स कंटेंट से कर लेते हैं। तो Realme के साथ में आपको कवर और चार्जर दोनों बॉक्स के अंदर देखने को मिलेगा। Samsung ने बॉक्स के अंदर ना तो केस दिया है ना ही कोई चार्जर। तो इसके साथ में चार्जर आपको अलग से परचेज करना पड़ेगा, जिसको जोड़ने के बाद इसकी जो कॉस्ट होती है वो 15,000 के आसपास निकल जाती है। मैं six one twenty eight G B की बात कर रहा हूँ। और Realme भी आपको इसी प्राइस पॉइंट पर देखने को मिलता है। देखो बिल्ड क्वालिटी वैसे तो दोनों ही फोन की काफी अच्छी है, दोनों फोन प्लास्टिक बिल्ड लेकर आते हैं। फर्क सिर्फ इतना है कि Realme P1 matte finish लेकर आता है और जल्दी से गंदा नहीं होगा। वहीं Samsung वाले के अंदर ग्लॉसी बैक या फिंगरप्रिंट्स के निशान काफी जल्दी पड़ जाते हैं और स्क्रैचेस आने के चांसेस भी थोड़े ज्यादा है। बाकी इन हैंड फील अगर देखा जाए तो Realme P1 का बेटर है, क्योंकि ये फोन काफी स्लिम है, काफी लाइट वेट है कंपेयर टू Samsung। Samsung के अंदर आपको 6000 mAh की काफी बड़ी बैटरी मिल रही है, जिसकी वजह से इसका जो वेट है वो 200 ग्राम से ऊपर निकल जाता है और ये इतना कंफर्टेबल फील नहीं होगा। बाकी डिजाइन ऐसी चीज है कि आप खुद डिसाइड कर सकते हो कि दोनों में से आपको कौन सा फोन ज्यादा पसंद आ रहा है। इसके अलावा Realme P1 IP54 की रेटिंग लेकर आते हैं। हैप्टिक्स दोनों के अंदर ही आपको एवरेज टाइप के देखने को मिलेंगे। बात करते हैं दोनों फोन के डिस्प्ले की, जहां पर काफी यूजेबल डिफरेंस आप नोटिस करोगे। दोनों फोन के अंदर एमोलेड डिस्प्ले दिया है, Realme में पंच होल डिस्प्ले है और Samsung में you notch. Bezels अगर आप देखोगे तो Realme वाले में मच बेटर देखने को मिलते हैं। इवन जो स्मूथनेस है वो भी अगर आप देखोगे तो 120 हर्ट्ज के साथ में Realme वाला ज्यादा बेटर है और आउटडोर ब्राइटनेस भी यहाँ पर Realme वाले के अंदर ही बेटर मिलती है, क्योंकि 2000 निट्स तक इसका जो पीक ब्राइटनेस है वो चला जाता है। हाँ, डिस्प्ले क्वालिटी आप बोल सकते हो कि दोनों फोन में ऑलमोस्ट सेम से देखने को मिलेगी। कलर्स काफी अच्छे होते हैं, दोनों ही डीप ब्लैक्स काफी अच्छे प्रोड्यूस कर रहे हैं। सिक्योरिटी के लिए जहां पर Samsung में फिजिकल फिंगरप्रिंट सेंसर दिया है, वहीं Realme में आपको ऑप्टिकल मिलता है, तो Samsung के मुकाबले काफी ज्यादा फास्ट है। अब डिस्प्ले क्वालिटी के साथ साथ यहाँ पर Realme वाला साउंड के अंदर भी ज्यादा बेटर है, क्योंकि यहाँ पर आपको डुअल स्पीकर्स देखने को मिलते हैं, जबकि Samsung वाले में सिंगल स्पीकर आता है। तो ऑफकोर्स साउंड क्वालिटी आपको Realme में ज्यादा बेटर देखने को मिलेगी। लेकिन जो सॉफ्टवेयर है वो किस फोन का अच्छा है, तो यहाँ पर Samsung को बीट कर पाना ऑलमोस्ट इंपॉसिबल है। देखो दोनों फोन लेटेस्ट एंड्रॉइड 14 के ऊपर चल रहे हैं। अपडेट्स को लेकर Samsung वालों ने कमाल कर दिया, क्योंकि इस फोन के साथ में आपको 4 साल के ओएस अपडेट और 5 साल के सिक्योरिटी अपडेट देखने को मिलेंगे। वहीं Realme वाले के अंदर आपको 2 साल के ओएस अपडेट और 3 साल के सिक्योरिटी अपडेट देखने को मिलेंगे। तो सॉफ्टवेयर अपडेट को लेकर कहीं ना कहीं Realme वाला पीछे रह जाता है। बाकी ब्लॉटवेयर भी इस फोन के अंदर काफी ज्यादा देखने को मिलते हैं। अब ऐसा Samsung ने भी यहाँ पर कोई कमी नहीं छोड़ी है, यहाँ पर भी मिलते हैं बट यहाँ पर थोड़े से कम मिलते हैं। बाकी सॉफ्टवेयर मुझे लगता है कि Realme वाले में ज्यादा स्मूथ फील होगा, जिसका रीजन है इसका प्रोसेसर। Samsung के अंदर MediaTek का 6100 प्लस प्रोसेसर है और Realme के अंदर 7050। दोनों device L P D D R four X RAM को सपोर्ट करते हैं, लेकिन स्टोरेज Realme के अंदर UFS 3.1 का है। पावरफुल प्रोसेसर और स्टोरेज होने की वजह से Realme वाला परफॉर्मेंस के अंदर यहाँ पर काफी आगे निकल जाता है। चाहे day to day app launching की बात करो या फिर हेवी मल्टीटास्किंग की, Realme वाला बहुत ही अच्छे से करवा देगा। इवन गेमिंग के अंदर भी ये फोन आपको 60 FPS की कांस्टेंट गेमिंग करवा सकता है, जबकि Samsung वाले में 40 FPS में भी आपको काफी सारे फ्रेम ड्रॉप्स देखने को मिलते हैं।
एक चीज़ मैं यहाँ पर ऐड करना चाहूँगा कि सैमसंग वाले के अंदर आप फोर जी वेरिएंट बिल्कुल परचेज मत करना है, क्योंकि हाल कुछ ऐसा होगा जो अभी आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो। फोन बहुत ज़्यादा अटकना शुरू हो जाएगा और अगर आप सैमसंग के अंदर सिक्स जी वेरिएंट भी परचेज कर लेते हो ना, तो ऐसे के अंदर भी रियलमी को बीट कर पाना इंपॉसिबल है। लेकिन बैटरी बैकअप के अंदर मानना पड़ेगा कि भाई सैमसंग वाला क्लियर विनर है, क्योंकि छह हज़ार एम एच की काफ़ी बड़ी बैटरी लेकर आता है, तो ज़्यादा बैटरी बैकअप ये आपको ऑफर करेगा। लेकिन चार्जिंग को लेकर अगेन काफ़ी बड़ा डिफरेंस है, क्योंकि रियलमी में आपको 45 वोट की फास्ट चार्जिंग मिलती है और सैमसंग में 25 वोट की, और जो चार्जर है वो आपको बॉक्स के अंदर देखने को नहीं मिलेगा, तो वो आपको अलग से परचेज करना पड़ेगा। तो ये चीज़ आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना है। नेटवर्क के अंदर दोनों फोन 5G को सपोर्ट करते हैं। 5G बैंड आपको सैमसंग में ज़्यादा देखने को मिलता है। 5G प्लस दोनों के अंदर ही मुझे देखने को नहीं मिला, बट सैमसंग के अंदर वी वन आर का सपोर्ट है जो कि रियलमी के अंदर मिसिंग है। बाकी 5G दोनों फोन में काफी अच्छा काम कर रहा है। इसके अलावा डुअल माइक आपको मिलता है, कॉल क्वालिटी भी दोनों की काफी अच्छी है। रही बात कॉल रिकॉर्डिंग की, तो सैमसंग में आप ऑफिशियली कर सकते हो, लेकिन रियलमी में आपको ओ डायलर ऐप को डाउनलोड करना पड़ेगा। सिम कार्ड स्लॉट दोनों फोन में हाइब्रिड देखने को मिलता है। अब आते हैं मेन बातचीत के ऊपर कि कैमरा किस फोन का ज्यादा बेटर है। लेकिन उससे पहले कहीं पर भी आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो एक लाइक जरूर से कर देना यार, क्योंकि ऐसे वीडियोस बनाने में काफी ज्यादा एफर्ट लगते हैं। अब कैमराज में दोनों फोन के पीछे वैसे तो ट्रिपल कैमरा सेंसर दिया, रियलमी के अंदर 50 मेगापिक्सल का मेन सेंसर है, बाकी के दो यूजलेस सेंसर है। वहीं सैमसंग के अंदर आपको 50 मेगापिक्सल का मेन मिलता है और 5 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस भी दिया है। दोनों फोन के कैमरा को मैंने साइड बाई साइड कंपेयर करके देखा, डिटेल्स आपको दोनों में लगभग सिमिलर से देखने को मिलेंगे। फर्क आपको मिलेगा इनके कलर और इनके स्किन टोन्स के अंदर। सैमसंग में जो कलर्स होते हैं, जो स्किन टोन्स होते हैं, वो आपको कंसिस्टेंट देखने को मिलते हैं। वहीं रियलमी में कलर्स थोड़े से पंची होते हैं और स्किन टोन्स भी थोड़े से व्हाइट करने की कोशिश करता है। बाकी लाइट कंट्रोल दोनों ही कैमरा ने काफी अच्छे से किया। लेकिन अगर बात आती है पोर्ट्रेट शॉट्स की, तो वहां पर रियलमी थोड़ा सा स्ट्रगल करता हुआ नजर आएगा। साथ ही वहां पर जो एज डिटेक्शन है वो कहीं ना कहीं मिस हो जाता है। बाकी लो लाइट में दोनों ही फोन से फोटोज काफी ब्राइट होते हैं, लेकिन डिटेल्स नो डाउट आपको रियलमी में ज्यादा अच्छे देखने को मिलते हैं। सैमसंग वाला स्किन टोन्स को काफी अच्छे से मेंटेन करके रखता है, वहीं रियलमी वाला स्किन टोन्स को गोरा करने की कोशिश करता है। तो ये एक चीज है। वैसे जो भी फोटोज मैं आपको दिखा रहा हूँ सारे गूगल ड्राइव के अंदर सेव कर दिए, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, खुद आप जाकर कंपेयर कर सकते हो। अब सैमसंग में एडिशनली यहाँ पर 5 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस दिया है, जिससे आप डिसेंट टाइप के फोटोज निकाल सकते हो, लेकिन रियलमी के अंदर ये फीचर ही मिसिंग है। वीडियोस की बात करें तो सैमसंग में रेयर कैमरा से ten eighty P thirty F P S तक के वीडियोस निकाल सकते हो, लेकिन रियलमी के अंदर पावरफुल प्रोसेसर यूज हुआ है तो फोर के थर्टी एफ पी एस का ऑप्शन आपको मिलता है, पर स्टेबल फुटेज आपको सिर्फ टेन एटी पी पर ही देखने को मिलेगा। तो कैमरा वाइज यहाँ पर रियलमी ज्यादा बेटर कैमरा ऑफर करता है, बस यहाँ पर जो लाइट कंट्रोल है, इसके अलावा जो स्किन टोन है वो थोड़े से इंप्रूव करने की जरूरत है। बाकी सेल्फी की अगर बात करें तो रियलमी में 16 मेगापिक्सल का है और सैमसंग में 13 मेगापिक्सल का, जहां से फोटोज लेने पर आप नोटिस करोगे कि सैमसंग वाला कलर्स और स्किन टोन्स को ज्यादा एक्यूरेट शो करता है। देखो वैसे तो दोनों ही फोन स्किन टोन्स को ब्यूटीफाई करने की कोशिश करते हैं, बट उसके बावजूद सैमसंग वाला थोड़े से नेचुरल कलर शो करता है।
इसके अलावा जो लाइट कंट्रोल है वो भी यहाँ पर सैमसंग ने ज़्यादा अच्छे से किया है। वहीं डिटेल्स वगैरह की अगर बात करें तो रियलमी के अंदर स्लाइटली आपको बेटर देखने को मिलेगी। इवन लो लाइट में भी सेम चीज़ है, रियलमी वाला ज़्यादा अच्छे डिटेल्स आपको ऑफर करता है, वही सैमसंग वाला फोटोज को थोड़ा सा सॉफ्ट कर देता है। इसके अलावा स्किन टोन जो है वो अगेन आपको सैमसंग में ज़्यादा बेटर मिलता है, रियलमी वही स्किन टोन को यहाँ पर भी थोड़ा सा गोरा करने की कोशिश कर रहा है। बाकी वीडियोस के अंदर दोनों phone ten eighty P thirty F P S तक वीडियोस बनाने में कैपेबल है। क्वालिटी दोनों में काफी सिमिलर देखने को मिलती है, पर दोनों ही फुटेज के अंदर स्टेबिलिटी मिसिंग है। अब सवाल ये आता है कि पंद्रह हजार के बजट में कौन सा फोन लेना चाहिए, तो इतना सब कुछ देखने के बाद I don't think so कि आपके मन में अभी भी कोई डाउट रहा होगा। एक सॉफ्टवेयर अपडेट और बैटरी फीचर को थोड़े टाइम के लिए अगर हम अवॉइड कर देते हो, यहाँ पर रियलमी वाला हर मामले के अंदर बेस्ट है। लेकिन वहीं पर आपको एक चीज ध्यान में रखनी है कि जब प्रोसेसर इतना पावरफुल नहीं होगा तो लंबे टाइम तक फोन को यूज कैसे करोगे। I hope सब आपको क्लियर हो चुका होगा। बाकी प्रोज और कॉन्स दोनों मैंने बता दिए, अब आप खुद भी अपने आप डिसाइड कर सकते हो। फिलहाल के लिए इस वीडियो के अंदर बस इतना ही। वीडियो अगर आपको कहीं भी पसंद आए तो लाइक करना, साथ ही साथ सब्सक्राइब करते हुए जाना, क्योंकि ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस आपको आगे भी देखने को मिलते रहेंगे। मैं मिलता हूँ किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।